उत्तराखंड के उधम सिंह नगर से दिल को झकझोर देने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक डॉक्टर ने खुद और पत्नी को मौत का इंजेक्शन लगाकर जान दे दी। डॉक्टर ने बेटे को भी इंजेक्शन लगाया था, मगर उसमें जहर नहीं था। उसने बताया कि पापा ने यह सब करने से पहले उसके साथ लूडो खेला और वो जीत गए। इसके बाद एक इंजेक्शन दिखाते हुए कहा कि हम हमेशा के लिए जा रहे हैं। इस पर उसने भी साथ चलने की बात कही तो उनकी आंखें भर आईं। शर्मा के बेटे ईशान ने बताया, रोज की तरह शाम को पापा हॉस्पिटल से घर आए और आराम किया। इसके बाद सभी ने साथ बैठकर खाना खाया। फिर पापा ने मेरे साथ लूडो खेला, जिसमें वो जीत गए। इसी दौरान पापा ने एक इंजेक्शन दिखाते हुए कहा कि यह सभी को लगाना है। ईशान कहता है, पापा से खुद को पहला इंजेक्शन लगाने के लिए कहा तो उनकी आंखें डबडबा गईं। हमेशा मेरे हीरो रहे पापा ने दुनिया छोड़ने से पहले मेरी ये इच्छा भी पूरी की। मगर इस बार पहला मौका था जब उन्होंने धोखा किया। उन्होंने खुद और मां को जहरीला इंजेक्शन लगाया, जबकि मुझे सामान्य इंजेक्शन लगाकर इस दुनिया में छोड़ गए। इसके बाद ईशान सुबह उठा तो सबसे पहले मां को उठाने गया। जब उन्होंने आंखें नहीं खोली और जवाब नहीं दिया तो उसने मशीन से पल्स चेक की, जिसमें सीधी लाइन दिख रही थी। इसके बाद उसने अपने पापा को चेक किया, उनकी आंखें खुली हुई थी लेकिन सांस नहीं चल रही थी। ये सब देखने के बाद उसने रिश्तेदारों और पड़ोसियों को जानकारी दी। डॉक्टर की बेटी देवांशी की जुबानी। शर्मा की बेटी देवांशी ने बताया कि इसी साल जनवरी में उसकी शादी जसपुर निवासी मयंक से हुई थी। कल सुबह उसने मम्मी के नंबर पर फोन किया पर कॉल रिसीव नहीं हुई। इसके बाद भाई के नंबर पर फोन किया और कहा कि सबको बता देना कि मैं आज आ रही हूं। इसके थोड़ी देर बाद ईशान ने फोन करके घटना के बारे में बताया, जिसे सुनते ही पैरों तले जमीन खिसक गई। उसने बताया कि मम्मी कैंसर और किडनी की बीमारी से ग्रसित थी। आर्थिक तंगी के चलते महंगा इलाज न करा पाने की वजह से पापा खुद ही मम्मी का इलाज कर रहे थे। मूल रूप से देहरादून के रहने वाले डॉक्टर इंद्रेश शर्मा उधम सिंह नगर जिले के काशीपुर में एक निजी हॉस्पिटल में सेवाएं देते थे। करीब 10-12 साल पहले वो पत्नी वर्षा शर्मा, बेटी देवांशी और बेटे ईशान के साथ काशीपुर आ गए थे। उनकी पत्नी कैंसर की मरीज थी और पिछले छह साल से उनका इलाज चल रहा था। इससे वो आर्थिक तौर पर टूट चुके थे। बताया जा रहा है कि पत्नी के इलाज के लिए डॉक्टर ने कई लोगों से कर्ज भी लिया था। उन्होंने कई बार पत्नी को अपना ब्लड भी दिया था। इसकी वजह से वो भी बीमार रहने लगे थे। इसके बाद साल 2020 में आई कोरोना महामारी ने उन्हें और भी बुरी तरह तोड़ दिया। आर्थिक स्थिति ऐसी बिगड़ी कि 2020 में इकलौते बेटे की पढ़ाई भी बंद कर दी। आर्थिक स्थिति से बेटा भी वाकिफ था, इसलिए उसने भी स्कूल जाने की जिद नहीं की। धीरे धीरे डॉक्टर शर्मा तनाव में रहने लगे और यह आत्मघाती कदम उठा लिया। मामले में एसपी काशीपुर अभय सिंह का कहना है कि घटनास्थल पर सिरिंज और सुसाइड नोट भी मिला है। इसमें डॉक्टर ने स्वेच्छा से सुसाइड किए जाने का जिक्र किया है। किसी को भी इसके लिए जिम्मेदार नहीं ठहराया है।